राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, आज मेरी वीडियो का विषय रहेगा श्री विष्णु पुराण की कथा का चौदहवां अध्याय। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, जब भी आप विष्णु पुराण की कथा को सुने तो पूरा सुने और पूरा सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान की, जय लक्ष्मी माता की जरूर लिखें। बंधुओं, वैसाख मास में भगवान विष्णु के इस श्री विष्णु पुराण को सुनने मात्र से भगवान विष्णु की आप पर अपार कृपा बरसने लगेगी। आप भगवान विष्णु को प्रिय हो जाएंगे। इससे आपके यहाँ कभी भी अन्न धन की कमी नहीं रहेगी। आपके भंडार भरपूर हो जाएंगे। आपकी व्यापार में भी बहुत तरक्की होगी। आपका व्यापार खूब बढ़ेगा और यदि आप नौकरी करते हैं तो आपकी नौकरी में तरक्की होगी। बोलो विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी माता की जय। प्राचीन ब्रही का जन्म और प्रचेताओं का भगवत आराधन। श्री पराशर जी बोले, हे मैत्रेय, पृथु के अंतर्धान और वादी नामक दो धर्मज्ञ के पुत्र हुए। उनमें से अंतर्धान से उसकी पत्नी शिखंडी ने हविर्धान को उत्पन्न किया। हविर्धान से अग्निकुलीना धिष्णाने प्राचीन ब्रही, शुक्र, गए, कृष्ण, व्रज और अजिन ये छह पुत्र उत्पन्न किए। हे महाभाग, हविर्धान से उत्पन्न हुए भगवान प्राचीन ब्रही एक महान प्रजापति थे, जिन्होंने यज्ञ के द्वारा अपनी प्रजा की बहुत वृद्धि की। हे मुने, उनके समय में प्राचीन अग्रकुश समस्त पृथ्वी में फैले हुए थे, इसलिए वे महाबली प्राचीन ब्रही नाम से विख्यात हुए। हे महामते, उन महीपति ने महान तपस्या के अनंतर समुद्र की पुत्री सवर्णा से विवाह किया। उस समुद्र कन्या स्वर्णा के प्राचीन ब्रही से दस पुत्र हुए। वे प्रचेता नामक सभी पुत्र धनुर्विद्या के पारगामी थे। उन्होंने समुद्र के जल में रहकर दस हजार वर्ष तक समान धर्म का आचरण करते हुए घोर तपस्या की।
श्री मैत्रेय जी बोले, हे महामुने, उन महात्मा प्रचेताओं ने जिस लिए समुद्र के जल में तपस्या की थी सो आप कहिए। श्री पराशर जी कहने लगे, मैत्रेय, एक बार प्रजापति की प्रेरणा से प्रचेताओं के महात्मा पिता प्राचीन ब्रही ने उनसे अति सम्मान पूर्वक संतान उत्पत्ति के लिए इस प्रकार कहा। प्राचीन ब्रही बोले, हे पुत्रों, देव आदि देव ब्रह्मा जी ने मुझे आज्ञा दी है कि तुम प्रजा की वृद्धि करो और मैंने भी उनसे बहुत अच्छा कह दिया। अतः हे पुत्रगण, तुम भी मेरी प्रसन्नता के लिए सावधान पूर्वक प्रजा की वृद्धि करो, क्योंकि प्रजापति की आज्ञा तुमको भी सर्वदा मान्य है। श्री पराशर जी बोले, हे मुने, उन राजकुमारों ने पिता के ये वचन सुनकर उनसे जो आज्ञा ऐसा कहकर फिर पूछा। प्रचेता बोले, हे तात, जिस कर्म से हम प्रजा वृद्धि में समर्थ हो सकें उसकी आप हमसे भली प्रकार व्याख्या कीजिए। पिता ने कहा, वरदायक भगवान विष्णु की आराधना करने से ही मनुष्य को निसंदेह इष्ट वस्तु की प्राप्ति होती है और किसी उपाय से नहीं। इसके सिवा और मैं तुमसे क्या कहूँ। इसलिए यदि तुम सफलता चाहते हो तो प्रजा वृद्धि के लिए सर्वभूतों के स्वामी श्री हरि गोविंद की उपासना करो। धर्म, अर्थ, काम या मोक्ष की इच्छा वालों को सदा अनादि पुरुषोत्तम भगवान विष्णु की आराधना करनी चाहिए। कल्प के आरंभ में जिनकी उपासना करके प्रजापति ने संसार की रचना की है, तुम उन अच्युत की ही आराधना करो, इससे तुम्हारी संतान की वृद्धि होगी। श्री पराशर जी बोले, पिता की ऐसी आज्ञा होने पर प्रचेता नामक दसों पुत्रों ने समुद्र के जल में डूबे रहकर सावधानता पूर्वक तप करना आरंभ कर दिया। हे मुनिश्रेष्ठ, सर्वलोक आश्रय जगतपति श्री नारायण में चित्र लगाए हुए उन्होंने दस हजार वर्ष तक वहीं स्थित रहकर देवादिदेव श्री हरि की एकाग्र चित्त से स्तुति की, जो अपनी स्तुति की जाने पर स्तुति करने वालों की सभी कामनाएं सफल कर देते हैं। श्री मैत्रेय जी बोले, हे मुनिश्रेष्ठ, समुद्र के जल में स्थित रहकर प्रचेताओं ने भगवान विष्णु की जो अति पवित्र स्तुति की थी वह कृपया मुझसे कहिए। श्री पराशर जी बोले, हे मैत्रेय, पूर्व काल में समुद्र में स्थित रहकर प्रचेताओं ने तन्मय भाव से श्री गोविंद की जो स्तुति की वह सुनो। प्रचेताओं ने कहा, जिनमें संपूर्ण वाक्यों की नित्य प्रतिष्ठा है तथा जो जगत की उत्पत्ति और प्रलय के कारण है, उन निखिल जगन्नायक परम प्रभु को हम नमस्कार करते हैं।
जो आद्य ज्योति स्वरूप अनुपम अनु अनंत अपार और समस्त चराचर के कारण है तथा जिन रूपहीन परमेश्वर के दिन रात और संध्या ही प्रथम रूप हैं, उन काल स्वरूप भगवान को नमस्कार है। समस्त प्राणियों के जीवन रूप जिनके अमृत में स्वरूप को देव और पितृगण नित्य प्रति भोगते हैं, उन सोम स्वरूप प्रभु को नमस्कार है। जो तीक्ष्ण स्वरूप अपने तेज से आकाश मंडल को प्रकाशित करते हैं, अंधकार को भक्षण कर जाते हैं तथा जो घाम, शीत और जल के उद्गम स्थान है, उन सूर्य स्वरूप को नमस्कार है। जो कठिनता युक्त होकर इस संपूर्ण संसार को धारण करते हैं और शब्द आदि पांचों विषयों के आधार तथा व्यापक हैं, उन भूमि रूप भगवान को नमस्कार है। जो संसार का योनि रूप है और समस्त देहधारियों का बीज है, भगवान हरि के उस जल स्वरूप को हम नमस्कार करते हैं। जो समस्त देवताओं का हव्य भुक और पितृगण का कव्य भुक मुख है, उस अग्नि स्वरूप विष्णु भगवान को नमस्कार है। जो प्राण अपान आदि पांच प्रकार से देह में स्थित होकर दिन रात चेष्टा करता रहता है तथा जिसकी योनि आकाश है, उस वायु रूप भगवान को नमस्कार है। जो समस्त भूतों को अवकाश देता है, उस अनंत मूर्ति और परम शुद्ध आकाश स्वरूप प्रभु को नमस्कार है। समस्त इंद्रियें सृष्टि के जो उत्तम स्थान हैं, उन शब्द स्पर्श आदि रूप विधाता श्री कृष्ण चंद्र को नमस्कार है। जो अक्षर और अक्षर इंद्रिय रूप से नित्य विषयों को ग्रहण करते हैं, उन ज्ञान मूल श्री हरि को नमस्कार है। इंद्रियों के द्वारा ग्रहण किए विषयों को जो आत्मा के सम्मुख उपस्थित करता है, उस अंतःकरण रूप विश्व आत्मा को नमस्कार है। जिस अनंत में सकल विश्व स्थित है, जिससे वह उत्पन्न हुआ है और जो उसके लय का भी स्थान है, उस प्रकृति स्वरूप परमात्मा को नमस्कार है। जो शुद्ध और निर्गुण होकर भी भ्रमवश गुण युक्त से दिखाई देते हैं, उन आत्म स्वरूप पुरुषोत्तम देव को हम नमस्कार करते हैं। जो अविकारी, अजन्मा, शुद्ध, निर्गुण, निर्मल और श्री विष्णु का परम पद है, उस ब्रह्म स्वरूप को हम नमस्कार करते हैं। जो ना लंबा है, ना पतला है, ना मोटा है, ना छोटा है, ना काला है, ना लाल है, जो स्नेह कांति, शरीर से रहित एवं अनासक्त और अशरीरी है, जो अवकाश, स्पर्श, गंध और रस से रहित तथा आंख, कान विहीन, अचल एवं जिह्वा, हाथ और मन से रहित हैं, जो नाम, गोत्र, सुख और तेज से शून्य तथा कारणहीन है, जिसमें भय, भ्रांति, निद्रा, जरा और मरण इनका अभाव है, जो अरज, अशब्द, अमृत, अप्लुत और असंवृत हैं एवं जिसमें पूर्वापर व्यवहार की गति नहीं है, वही भगवान विष्णु का परम पद है, जिसका शासन ही परम गुण है, जो सर्वरूप और अनाधार है तथा जिह्वा और दृष्टि का अविषय है। भगवान विष्णु के उस परम पद को हम नमस्कार करते हैं। श्री पराशर जी बोले, इस प्रकार विष्णु भगवान में समाधिस्थ होकर प्रचेताओं ने महासागर में रहकर उनकी स्तुति करते हुए दस हजार वर्ष तक तपस्या की। तब भगवान श्री हरि ने प्रसन्न होकर उन्हें खिले हुए नील कमल की सी आभा युक्त दिव्य छवि से जल के भीतर ही दर्शन दिया। प्रचेताओं ने पक्षी राज गरुड़ पर चढ़े हुए श्री हरि को देखकर उन्हें भक्ति भाव से भार से झुके हुए मस्तकों द्वारा प्रणाम किया। तब भगवान ने उनसे कहा, मैं तुमसे प्रसन्न होकर तुम्हें वर देने के लिए आया हूँ, तुम अपना अभीष्ट वर मांगो। तब प्रचेताओं ने वरदायक श्री हरि को प्रणाम कर जिस प्रकार उनके पिता ने उन्हें प्रजा वृद्धि के लिए आज्ञा दी थी, वह सब उनसे निवेदन की। तदंतर भगवान उन्हें अभीष्ट वर देकर अंतर ध्यान हो गए और वे जल से बाहर निकल आए। इति श्री विष्णु पुराणे प्रथम अंशे चतुर्दश अध्याये। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।